दोस्तो आज हम आपको जंगल का एक ऐसा बादशाह दिखाने वाले हैं जिसके हमले आपको बहुत ज़ादा हैरान कर सकते हैं ये कोखार शिकारी इतना बेरेम है ये बड़े से बड़े और छोटे से छोटे जानवर को भी नहीं बखसता और हर किसी जानवर को अपने दर्दना आख हमलों का शिकार बना लेता है आकर ये शिकारी कैसे अपने शिकार को दबोचता है और किस तरह के हमले उन पर आजमाता ह अगर आप नहीं जानते तो चलिए हम आपको बताते हैं इसको उखार शिकारी का नाम है जैकल यानी सियार जी हाँ ये वही शिकारी है जो जंगल की दुनिया में अपने वार से तहल का मचा रहा है और बेचारे जैनवरों को मौत के हवाले कर रहा है सियार एक बहुत ही शातर शिकारी है ये किसी भी शिकार को अपने हाँच से बचकर जाने नहीं देता है यहाँ देखे सियार ने गजेल को ढूड़ लिया है और अब इसने गजेल के साथ मारधार करना शुरू किया है ये वेचारा मासूम गजेल कहां इस दर्दनाख शिकारी से टक कर ले पाता इसलिए जल्द ही इसके हाँट लग गया और सियार मजे से इसे उठा कर अपने घर खुशी-खुशी ले गया जैसे ही सियार के दोस्तों ने इसके हाथ में स्वादिश्ट लंच देखा वैसे ही ये सब इस पर तूट पड़े और फिर ये सारे सियार इस गजेल बेबी को मजे ले कर खाने लगे लेकिन ये सियार बड़ा ही शातर था ये अपनी मैनत का फल किसी के साथ बांटना नहीं चाहता था इसलिए इसने गजेल को अपने मूँ में दबाया और अपने साथियों से दूर ले गया नमबर टू जैकल वसिज एस्टोर्क यहाँ देखिये इस सियार ने सारस पक्षी को अपने मूँ में दबोच लिया है उस पर मजबूती से पैने दात गड़ाए हुए है जिससे ये जैकल के हाथ से बच कर कहीं भाग न जाए ये सारस इस शैतान से बचने की बहुत कोशिश करता है साथ ही ये अपने पंक भी उठाता है जिससे मौका देखकर ये जल्दी से फरार हो जाए लेकिन भया उसने तो इस पर अपनी मजबूत पकड बनाई ही रखी और उसे हवा में उठाता हुआ सीधा चलता बना ये सारस बिचारा मुफ्त में जैकल के मौह लग गया जहां कई भी जैकल किसी जानवर को देखता है वैसे ही तुरंट उसको अपने पेट में उतारने के लिए तूट पड़ता है यहां भी ये वाइल्ड बीस्ट के छोटों से बच्चे को अपने पेट में जगा देने की कोशिश कर रहा है लेकिन देखना ये है कि क्या वाइल्ड बीस्ट की मां उसे बचा पाएगी या फिर उसे मौत के मूह में जाने देगी लेकिन इस वारदात को देखने से पहले अगर आपने अभी तक हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजे ये देखे यहाँ जैकल ने बेबी वाइल्ड बीस्ट पर धावा बोल दिया है बच्चे को खत्रे में देख वाइल्ड बीस्ट मम्मी के अंदर का जानवर जाकता है और वो जैकाल का सामना करने के लिए मैदान में उतराती है और जम कर जैकल को डराती धमकाती है जिससे ये दोनों जैकल भाग जाते हैं लेकिन पूरी तरह से छोटू बेबी को नहीं छोड़ते बलकि ये दोनों शिकारी बच्चे के आसपास ही गूमते रहते हैं कुछ देर ये सलसला ऐसे ही चलता रहता है अब जादा ही हद पार हो जाती है तो वाइल्ड बीस्ट मम्मी जैकल पर हमला कर देती है लेकिन ये वार उसके बच्चे पर लग जाता है जिससे ये वाइल्ड बीस्ट बेबी जमीन पर गिर पड़ता है वाइल्ड बीस्ट मम्मी का गुस्सा देखकर ये दोनों जैकल यहां से एक दो तीन हो जाते हैं यहां दो खुखाद जैकल एक ही गजेल पर तूट पड़े हैं और दोनों ने इसको अपने गरफ्त में ले लिया है वैसे तो एक जैकल अपने शिकार के लिए मौद सावित होता है लेकिन यहां तो दो दो जैकल यमराज बनकर गजेल के प्रान निकालने आए हैं पहले तो यह गजेल अपने पैने सिंगों के ताकत इन दोनों सियार पर आजमाता है लेकिन सियार का इसके सिंगों का कोई असर नहीं पड़ता यह दोनों लगातार गजेल पर हमलों की बौचार करते रहते हैं जब गजेल ठक कर बैट जाता है तो इन दोनों जैकल को गजेल मौत के घाट उतारने में और जादा आसानी हो जाती है और ये इसके पिछले हिस्से पर वार करते हैं कुछी देर बाद गजेल के सिर्फ लास इस जगा पर देखने को मलती है वाकई ये जैकल बोड़ी ही बेरहम शिकारी है यहां सारस पाने के किनारे पकड़ा गया है और इसको गरफदार करने वाला कोई और नहीं बलकि एक जान लेवा शिकारी जैकल ही है जैकल ने इस मासूमित का फाइदा उठा कर इस पर हमला बोल दिया है पहले तो ये सारस इसके सामने घुटने टेकने के लिए राजी नहीं होता है लेकिन इसके दरदनाख हमलों कि चलते ये भी कुछी देर में इसके पैरोपरागरता है क्योंकि जैकल के खमले से बچنا मुश्किल ही नहीं नाममकन है कहते हैं ना जान हर किसी को प्यारी होती है इसलिए सारस भी अपनी जान बचाने की आखरी कोशिश करता है पर इस सारस की इस जैकल के सामने एक भी नहीं चलती और बेचारा इसके हमलों का शिकार हो जाता है ये बेचारा सारस फर्फराता हुआ इस दुनिया से रवाना हो जाता है अब मकाबला होने वाला है जैकल और हाइना के बीच ये दोनों ही शिकारी बड़े खूँखार है यहाँ देखे कैसे ये छोटू सा जैकल हाइना के साथ छिड़ खानी कर रहा है लेकिन हाइना इसके साथ पंगा नहीं लेना चाहता लेकिन बाद में ये हाइना जैकल बेवी पर तूट पड़ता है और इस पर बड़े ही खतरनाख हमले करना शुरू कर देता है अपने बच्चे को खतरे में देख जैकल की फैमली से बचाने के लिए आ जाती है और फिर ये पूरी टोली मिलकर हाइना का हाल बेहाल कर देती है ये विचारा जहां बबर शेर बन रहा था वहीं अब ये भीगी बिल्ली बन कर अपना मूँ चुपा रहा था लेकिन इसने इस मारा मारी में जैकल के बच्चे को नहीं छोड़ा और उसे अपने मूँ में जक्ड़े रहा इसके घर वालों ने छोड़ाने की बहुत कोशिश की लेकिन अफसूस इनका एक फैमली मेंबर कम हो ही गया यहां तो भाई मुकाबला बड़े ही जोरो शोरो से चल रहा है यहां हनी बैजर ने अपने शिकार की जुगार कर ली है और अब यह नागराज को अपनी बाहों में समेट बैठा है लेकिन जंगल के दुनिया में लंच करना वो भी अकेले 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 ऐसा तो हो ही नहीं सकता इसलिए जैसे ही यह जैकल हनी बैजर को लंच करते देखता है वैसे ही यह भी इसके साथ खाना शेयर करने के लिए आ जाता है पर हनी बैजर भाई कहां अपना खाना किसी के सा करने के लिए तयार था यानी बैजर जैकल को वहां से बहगाने की कोशिश करता है लेकिन ये दोनों जैकल बड़ी ही जिद्दी थे ये भाई से अकेले खाना काने का मौका नहीं दे रहे थे इसलिए हानी बैजर साप को अपने घर जाड़ियों में लेकर गया लेकिन ये दोन से साप का स्वात चखा नबा एट जाकल वॉसिज वॉल्चर यह देखिए यहां गद्ध आराम से इस शिकार को नोच नोच कर खा रहे थे और बड़े ही खुश थे लेकिन इनकी रंग में भंग डालने के लिए जाकल यहां आ गया और इनके खाने पर हाथ पाउं मारने लगा लेकिन गद्ध को यह मंजूर नहीं था कि कोई पड़ोसी हमारी दावत में शामिल हो लेकिन फिर इन्होंने तो जैकल को अपनी दावत में ही शामिल कर लिया पर इस जैकल ने गद्ध को वहां से भगाना शुरू कर दिया और उन पर वार करना शुरू कर दिया कि बस इस श पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करें अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लें साथ ही बल आइकन को भी प्रेस करें जिससे आगे आने वाली वीडियो आपको समय पर मिल सके दोस्तो आपके स्क्रीन पर दो और वीडियो दिख रही हैं जिसे देखने के लिए आप इस स्क्रीन पर क्लिक करें